समय बीत रहा था। बीतते समय के साथ चीकू और नायरा दोनों बड़ी हो जाती हैं। अरे पतलू, तू अपने चेहरे पर क्या लगाती है? तो इतनी ज़्यादा गोरी होती जा रही है। अरे मैं कोई क्रीम नहीं लगाती, ये क्रीम्स लगाने से स्किन खराब हो जाती है, तुम भी मत लगाना। नहीं, मैं आज ही मार्केट जाऊँगी और अपने लिए एक ब्यूटी क्रीम लाऊँगी और गोरी हो जाऊँगी। उसके बाद नायरा खुशी खुशी मार्केट जाने लगती है, वो एक कॉस्मेटिक शॉप पर जाती है। अरे मुझे गोरा होने वाली अर्जेंट ब्यूटी क्रीम चाहिए, जिसे लगाते ही मैं गोरी चिट्टी हो जाऊँ। पैसों की परवाह नहीं करनी, बस मैं गोरी हो जाऊँ। ठीक है मैम, मैं आपको एक ऐसी फार्मूला क्रीम देता हूँ जिसे लगाते ही आप गोरी हो जाएँगी और सब आपको देख के हैरान हो जाएँगे। उसके बाद नायरा वहाँ से ब्यूटी क्रीम लेती है और फिर खुशी खुशी अपने घर की तरफ़ आने लगती है। अरे तुम्हें पता है मैंने ब्यूटी क्रीम ली है और उसे लगाने के बाद मैं बहुत गोरी हो जाऊँगी, सब मुझे देखकर हैरान रह जाएँगे। नायरा, मैंने तुम्हें मना किया था कि इन चक्करों में मत पड़ो, तुम्हारी स्किन खराब हो जाएगी, फिर क्या करोगी तुम? ओहो, अगर सबकी स्किन ऐसे खराब हो जाती तो आज कोई भी क्रीम मार्केट में ना होती। ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते हैं। एक सुबह जब नायरा उठती है तो क्या देखती है कि उसके पूरे चेहरे पर छाले बन गए थे, उसकी स्किन ख़राब हो चुकी थी, क्रीम ने उसकी सारी स्किन को ख़राब कर दिया था। फिर उसके बाद वो रोती हुई पतलू के पास जाती है। पतलू देखो मेरा क्या हाल हो गया, मैंने क्रीम लगाई और मेरी सारी स्किन ख़राब हो गई, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा मैं क्या करूँ। ओह ये तो बहुत बुरा हुआ, लेकिन अब क्या कर सकते हैं? तुम ऐसा करो कि अब तुमने वो क्रीम यूज़ नहीं करनी, अब तुम ठंडी दही अपने मुंह पर लगाओ, उससे तुम्हारी स्किन ठीक हो जाएगी। ठंडी दही और उसमें एक चुटकी के करीब हल्दी डालना, वो अपनी स्किन पर लगाना, इससे तुम्हारा रंग भी निखरेगा और तुम्हारी स्किन भी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। उसके बाद पतलू ये सारी बात जाकर अपने माता पिता को बताती है। उसके माता पिता कहते हैं, बेटा हमें ऊपर वाले की बनाई गई चीज़ों में नुक्स नहीं निकालना चाहिए। देखो अब मेरे भी तो मूछें हैं, लेकिन मैंने इन्हें कभी ख़त्म नहीं किया क्योंकि ऊपर वाले ने बनाई है और मैं जैसी हूँ मैं खुद को बहुत पसंद हूँ। बेटा तुम भी कभी ऐसी चीज़ें मत लगाना, ऐसा ना हो कि अच्छा दिखने की बजाय तुम बहुत बुरा दिखने लगो। और फिर उसके बाद वो सब बातें करने लगते हैं। एक दफ़ा का जिक्र है कि एक गांव में पतलू नाम की औरत अपने बेटे चिंटू के साथ रहा करती थी। चिंटू और पतलू दोनों मोटू के साथ हंसी खुशी अपनी ज़िंदगी बिता रहे थे। मोटू दूध बेचा करता था और उससे जो पैसे आते उसी से ही वो अपने घर का गुजारा चलाया करता था। वो सुबह सवेरे घास काटने जाता, वो सारा घास ले आता और अपनी गाँव को डालता था। अरे चिंटू बेटा, हंडिया में डालने के लिए नमक नहीं है, तुम अपने पिताजी के पास जाओ, उनसे पैसे लो और नमक लेकर आओ। ठीक है माँ, मैं अभी जाता हूँ पिताजी के पास, उनसे पैसे लेकर मैं नमक लेकर अभी घर आ जाता हूँ। उसके बाद चिंटू अपने पिताजी के पास जाने लगता है, लेकिन रास्ते में ही वो फूलों वाली जगह पर रुक जाता है क्योंकि वो जगह बहुत सुंदर थी और उसे वक्त गुजरने का एहसास ही नहीं होता। दिन गुजर जाता है, शाम हो जाती है और अब तो मोटू भी काम काज कर कर वापस घर आ रहा था। मुझे लगा था चिंटू जल्दी आ जाएगा, इसलिए उसकी मैगी भी बना कर रख दी मैंने, लेकिन चिंटू अभी तक नहीं आया, पता नहीं कहीं खेल कूद में मसरूफ हो गया होगा। उसके बाद मोटू अपनी गाय को लेकर आ जाता है। अब शाम के वक्त वो ढेर सारा घास लेकर घर आ जाता है। फिर पतलू मोटू से कहती है, सुनिए जी, मैंने मोटू को भेजा था कि वो आज से नमक के पैसे ले और नमक लेकर आए, लेकिन वो अभी तक घर नहीं आया।
अरे ये क्या बोल रही हो? चिंटू तो मेरे पास आया ही नहीं। वो अगर मेरे पास नहीं आया तो वो गया कहाँ? शाम होने वाली है और इतनी रात गई यहाँ पर जंगली जानवर आ जाते हैं गाँव में, मुझे जल्दी जाना होगा। प्लीज़ प्लीज़ आप मेरे चिंटू को ढूंढ कर ला दे, मैं उसके बगैर नहीं रह सकती। अगर मेरे चिंटू को कुछ हुआ ना तो मैं भी मर जाऊंगी। मोटू जी जल्दी से मुझे मेरा बेटा चाहिए, जाओ उसे ले आए। अब मोटू अपने बेटे चिंटू को ढूंढने के लिए जा रहा था। वो गुफा में भी चांद नहीं लगता है, लेकिन वहाँ पर भी चिंटू नहीं था। जब वो थोड़ा आगे जाता है तो फूलों वाली जगह पर अभी भी चिंटू खड़ा था। अरे चिंटू, मैं और तुम्हारी माँ इतना परेशान है और तुम यहाँ आकर खड़े हो, तुम्हें शर्म नहीं आती अपनी माँ और पिताजी को ऐसे तंग करते हुए? चलो घर चलो, मैं तुमसे घर जाकर पूछूंगा। अरे पिताजी मुझे माफ कर दे, मैं तो भूल ही गया था कि मुझे नमक लेकर जाना है। मैं अभी यही सोच रहा था कि रात होने वाली है, मैं तो कोई काम करने आया था। ठीक है ठीक है, अब ज्यादा ड्रामे मत करो, तुम घर चलो, तुमसे तुम्हारी माँ पूछेगी कि तुम नमक क्यों नहीं लाए और क्यों रहे यहाँ पर। फिर उसके बाद चिंटू और मोटू घर आ जाते हैं। पतलू अपने बेटे चिंटू को देखकर खुश हो जाती है, लेकिन बाद में गुस्सा करने लगती है और कहती है, चिंटू बेटा, जिस काम के लिए भेजा जाए वही काम करते हैं, यहाँ वहाँ घूमना शुरू नहीं कर देते बेटा। मैं तुम्हारे लिए बहुत परेशान हो गई थी, दोबारा ऐसी हरकत कभी मत करना।